तो बच्चों कैसे हो जी आप सभी लोग, सब अच्छे हो ना? चलो बहुत अच्छी बात है। तो आपको पता है कि मैंने आपका Class 7th का जो चैप्टर नंबर 1 है मैथमेटिक्स का geometrical construction ये स्टार्ट किया है और इसमें हमने प्रैक्टिस सेट 1 और प्रैक्टिस सेट 2 ये दोनों प्रैक्टिस सेट्स को कंप्लीट कर लिया है और अब बारी है प्रैक्टिस सेट 3 की, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग प्रैक्टिस सेट 3 के जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उनको सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ट्रायंगल का कंस्ट्रक्शन करना है, यानी कि ट्रायंगल ड्रॉ करना है, ओके। तो अभी इसके लिए आपको स्केल चाहिए रहेगा, स्केल ले लीजिए। फिर उसके बाद ये चंदा मामा ले लो, आपको पता है ना इसको क्या बोला जाता है, प्रोटेक्टर, ठीक है, ले लीजिए। उसके बाद फिर, अ, ये जो होता है कंपास, ओके, इसको भी आप लोग ले लो, क्योंकि ये तीन चीज़ों की मदद से हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पे ट्रायंगल ड्रॉ करने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग ले लीजिए, नोटबुक भी ले लेना, पेंसिल भी ले लेना, सब कुछ आपके हाथ में होना चाहिए, क्योंकि जब मैं आपको बताऊंगी तो जैसे जैसे मैं बताते जाऊंगी वैसे वैसे आप लोग अपनी नोटबुक में करते जाइएगा, ठीक है। तो चलिए फिर देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1। तो ध्यान से समझना, सबसे पहले हम लोग रफ फिगर ड्रॉ करते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो पहला क्वेश्चन, इसको मत देखो, पहले इसको देखो। अच्छा क्वेश्चन क्या है पहले पढ़ लेते हैं एक बार। Draw triangles with the measures given below, यानी यहाँ पर ये जो मेजर्स दिए गए हैं ना उनके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे ट्रायंगल्स ड्रॉ करने हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे पहला वाला question, in triangle M A T, यानी कि एक ट्रायंगल समझ लीजिए हमको ड्रॉ करना है एम ए टी, जिसमें लेंथ ऑफ एम ए कितना है 5.2 सेंटीमीटर और जो एंगल ए है ना वो है 80 डिग्री का। तो आपको देखो एक बात बताती हूँ, एक बात आपको ध्यान में रखना है, जैसे कि यहाँ पर आपको ना सुनो, जैसे हम लोग देखते हैं कि जो ट्रायंगल होता है उसमें तीन साइड्स होते हैं, जैसे कि आप इस ट्रायंगल में देख सकते हो, पहला दूसरा तीसरा, तीन साइड्स दिए गए हैं, ठीक है, बराबर समझ में आया। तो अब यहाँ पर होगा क्या, यहाँ पे आपको पिछले वाले प्रैक्टिस सेट में क्या दिया था, वहाँ पे तीनों भी साइड्स के मेजरमेंट दिए गए थे, तीनों साइड का लेंथ दिया रहता था, तो हम लोग क्या करते थे बड़ी आसानी से वहाँ पे ट्रायंगल ड्रॉ कर लेते थे। पर यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, यहाँ पे आपको दो साइड्स का लेंथ दिया रहेगा और एक एंगल दिया रहेगा। जैसे कि जो आपका ट्रायंगल होता है इसमें तीन एंगल्स भी होते हैं और तीन साइड्स भी होते हैं। देखो जैसे कि ये पहला एंगल, दूसरा एंगल, तीसरा एंगल और ये तीन साइड्स, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्या होगा, प्रैक्टिस सेट 3 के अंदर क्या होगा, आपको एक एंगल का मेजरमेंट दिया रहेगा, ठीक है, मतलब इसमें से कोई भी एक एंगल दिया रहेगा कि वो कितने डिग्री का है, उसके बाद इसमें कोई भी दो साइड्स दिया रहेगा, ठीक है। तो उसकी मदद से आपको यहाँ पे ट्रायंगल बनाना है, ओके। तो जो भी यहाँ पे एंगल दिया रहेगा ना, आपको कोशिश क्या करनी है कि वो एंगल बेस में आए। कहाँ पर आए, बेस में। जैसे कि वो एंगल यहाँ पर आए या फिर यहाँ पर आए। ऐसा करने से होगा क्या, हम यहाँ पे नहीं ले सकते या फिर दूसरे जगह पे नहीं ले सकते, तो ऐसा आप ले सकते हो, कोई कंपलसरी नहीं है कि आपको नीचे ही लेना है, लेकिन अगर आप बेस में लोगे ना तो फिर आपको कंस्ट्रक्शन करने में आसानी होगी, आप आसान तरीके से ट्रायंगल ड्रॉ कर सकते हो। इसीलिए क्या कोशिश करना कि जो भी एंगल यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है वो बेस में ही आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो एंगल ए है, देखो यहाँ पे एंगल ए दिया है 80 डिग्री का, मतलब आपको कोशिश क्या करना है कि एंगल ए या तो यहाँ पर आए या तो यहाँ पर आए, क्योंकि मैंने क्या बोला वो बेस में आना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे मत लेना।
यहाँ पे लिया तो भी चलेगा, लेकिन अगर आपको आसान तरीके से कंस्ट्रक्शन करना है तो फिर यहाँ पे लो या फिर यहाँ पे, ठीक है। तो कैसे होगा आपको बताती हूँ, चिंता मत करना, बहुत ज़्यादा ही मैंने बोल दिया पर इतना कुछ इसमें डिफिकल्ट है नहीं। सुनो तो ध्यान से, यहाँ पे देखो एम ए कितना है, फाइव, फाइव पॉइंट टू सेंटीमीटर, ठीक है। तो समझ लीजिए कि ये एम है, ये ए है, ठीक है। तो एम ए है 5.2 सेंटीमीटर और एंगल ए जो है ना वो है 80 डिग्री का, देखो यहाँ पे ऑलरेडी दिया गया है। फिर ए टी मतलब ए से टी, यहाँ पे टी आ जाएगा, ये, अ, इसका लेंथ कितना है 6 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है, देख लीजिए मैंने ये रफ फिगर ड्रॉ कर लिया है। अब हम यहाँ पे अपना रियल वाला फिगर बनाएंगे, ठीक है। तो कैसे करना है इसको देख देख करके अभी समझना। सबसे पहले ट्रायंगल में बेस ड्रॉ करने का, ये कितने सेंटीमीटर का है, 6 सेंटीमीटर का। तो अब आपको क्या करना है सुनो, आपको स्केल ले लेना है, पेंसिल ले लीजिए, उसके बाद यहाँ पे एक लाइन खींचिए जो कितने सेंटीमीटर का होना चाहिए, तो 6 सेंटीमीटर का होना चाहिए, ठीक है। तो ये देखिए मैंने एक लाइन खींच दी, ये हो जाएगा बेस। ओके, क्या नाम है इसका, ए टी, तो ए से टी, इसका लेंथ कितना है 6 सेंटीमीटर। आप लोग मेजरमेंट करके कीजिएगा, स्केल से मेजर करो अपनी नोटबुक में। चलो चलो जल्दी से करो, कर लिया, चलो बहुत अच्छी बात है। अब उसके बाद एंगल बनाने का, तो ये एंगल कितने डिग्री का है, एंगल ए कितने डिग्री का है, 80 डिग्री का है। तो अभी आपको क्या करना है, ये प्रोटेक्टर ले लेना है और इसका ये जो बीच वाला पॉइंट होता है ना, बीच वाला, ठीक है, उसको आप यहाँ पे रखिएगा, इस पे ध्यान से देखो, इस पे, ठीक है, इस पे रखना है इस तरीके से। और फिर यहाँ से आप काउंट कीजिएगा, देखो 10 20 30 40 50 60 70 80, 80 यहाँ पे आ रहा है, कहाँ पे आ रहा है, 80 यहाँ पे आ रहा है, एक पॉइंट लगाने का। उसके बाद फिर क्या करना है, स्केल लेना है और इस तरीके से आपको एक लाइन खींच देनी है, समझे कि नहीं, पूरा थोड़ा बड़ा खींचना, ठीक है, इस तरीके से खींचिए खींचिए, आप लोग अपनी नोटबुक में खींचिए, ठीक है। थोड़ा और बड़ा इसको करते हैं, ठीक है, समझ में आया, किया सभी लोगों ने, इतना कर दीजिए और फिर बताती हूँ कि क्या करना है, चिंता मत करना। ये है 80 डिग्री का, ठीक है, क्लियर है आपको। उसके बाद फिर ये जो है ये कितने सेंटीमीटर का है, तो 5.2 सेंटीमीटर का है। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको ये आपका कंपास ले लेना है और इसमें ना 5.2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लो, इससे मेजरमेंट करो, 5.2 सेंटीमीटर जहाँ पे भी आता है उतना आप नाप लो। चलिए जल्दी से मेज़र कर लो। उसके बाद आपको इसे ना इस पॉइंटर को यहाँ पे रखना है और 5.2 जहाँ पे भी आता है वहाँ पे आप इस तरीके से एक आर्क लगा दो, ऐसे पेंसिल से एक आर्क लगाओ। चलो जैसे समझ लीजिए कि मेरा ना यहाँ पे आया, ओके, इस तरीके से आपको एक आर्क लगाना है, लगाइए, लगा लिया। अब क्या करना है, अब ज़्यादा कुछ नहीं करना, इसको और इसको ज्वाइन कर दो इस तरीके से, इसको इसको, रुको अच्छे से थोड़ा लाइन खींचती हूँ मैं, मेरा लाइन थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो गया है, हाँ, इस तरीके से आप एक लाइन खींच दीजिए यहाँ तक, ठीक है, टी तक।
और यहाँ पे लिख दो 5.2 सेंटीमीटर, क्योंकि ये कितने सेंटीमीटर का है, 5.2 सेंटीमीटर का है। तो देख लीजिए यहाँ पे आपका फिगर बन करके तैयार हो गया है। ऐसे ही करना है, देख लो इसको अच्छे से समझ लो। तो आप लोग को समझ में आया कैसे बनाना है, बनाया ना सभी ने, तो बस वैसे ही करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये जो फर्स्ट वाला सब क्वेश्चन था वो कंप्लीट हो चुका है। अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलेंगे, तो इसमें भी आपको वही काम करना है। सबसे पहले हम लोग एक रफ फिगर बनाते हैं, उसकी मदद से समझने की कोशिश करते हैं कि कौन सा बेस होगा, कौन सा यहाँ पे फोर्टी डिग्री का एंगल होगा, मतलब एंगल टी हम किसको लेंगे। तो देखो ये रहा आपका ट्राइंगल, ठीक है। ट्राइंगल का नाम है एन टी एस, ठीक है। तो एंगल टी है 40 डिग्री का, यानी एंगल टी, देखो मैंने क्या बोला कि जो एंगल दिया रहता है ना उसको आप कोशिश करना कि वो बेस में आए, ठीक है। तो यहाँ पे टी दिया गया है, तो आप ऐसा कोशिश करो कि टी या तो यहाँ पर आए या फिर यहाँ पर आए, ठीक है। बेस में आएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो कहाँ पे आएगा आपको बताती हूँ, रुको पहले आगे देखने दो। यहाँ पे ये एन टी और टी एस दोनों है फाइव सेंटीमीटर के, ठीक है। तो यहाँ पे टी दिया है ना, तो एक काम करते हैं यहाँ पे हम लोग टी एस ले लेते हैं, तो एंगल टी हो जाएगा फोर्टी डिग्री का और फिर ये टी एस हो जाएगा फाइव, फाइव सेंटीमीटर का, और यहाँ पे एन ले लेते हैं और यहाँ पे देखो एन टी यानी एन से टी कितना है फाइव सेंटीमीटर, तो यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर हमने लिख दिया, ठीक है। तो ये देखिए आपका जो ट्राइंगल है ना कुछ इस तरीके से होगा, ये फाइव सेंटीमीटर ये भी और ये हो जाएगा फोर्टी डिग्री का, ठीक है। अभी करना क्या है आपको, जैसे यहाँ पे किया था सेम टू सेम तरीके से आपको यहाँ पे भी करना है, ओके। सबसे पहला बेस बनाओ, चलो स्केल ले लो, फाइव सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेना और यहाँ पे एक लाइन खींचना, खींचिए। चलिए मैंने यहाँ पे एक फाइव सेंटीमीटर का लाइन खींच दिया है, जिसका नाम है टी एस। कितना सेंटीमीटर, फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पे एंगल टी कितने डिग्री का है, फोर्टी डिग्री का है, तो आप ले लो प्रोटेक्टर और यहाँ पे फोर्टी डिग्री नापना और फिर फोर्टी डिग्री, रुको एक मिनट, हाँ ऐसे, ठीक है। फोर्टी डिग्री कहाँ पे आएगा, यहाँ पे रखना, ठीक है। दस बीस तीस चालीस, मतलब फोर्टी डिग्री यहीं पे कहीं पे आएगा, ठीक है। तो आप लोग अपने हिसाब से पॉइंट लगा लो, ओके। आपको पता है ना कैसे इसमें देखा जाता है, देखो यहाँ पे रखा ना, यहाँ पे रखा तो इधर नीचे वाला देखने का, ये जो लोअर वाला होता है उसको देखने का, दस बीस तीस चालीस, ठीक है। तो फोर्टी डिग्री समझ लीजिए मेरा यहाँ पे आया है, तो अब मैं क्या करूँगी, इस पॉइंट से यहाँ पे एक लाइन खींचूंगी इस तरीके से, ठीक है। तो आप खींचिएगा, फोर्टी डिग्री ना यहाँ पे आएगा। आप भी मेरे साथ साथ कीजिए तभी आपको समझ में आएगा, और ये बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ओके, एकदम आसान है, समझ में आया, ओके। इतनी बात आपको क्लियर है। अब उसके बाद हमसे हम लोग क्या करेंगे, रुको इसको थोड़ा और कम करती हूँ।
ओके, अब हम क्या करेंगे, तो ये कितना है, टी से एन कितना है, 5 सेंटीमीटर। तो अब आपको ये कंपास ले लेना है और इसमें ना 5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लो। 5 सेंटीमीटर यहाँ से मेज़र करो, ले लो और फिर यहाँ पे रखना, एक आर्क लगा देना। जहाँ पे भी आएगा वहाँ पे आप एक आर्क लगा देना। मेरा समझ लीजिए यहाँ पे आया, मैंने आर्क लगा दिया, आप भी लगाइए, ठीक है। ये हो जाएगा आपका पॉइंट एन और फिर इन दोनों को इस तरीके से आप ज्वाइंट कर दो, ठीक है। तो बस ये बन गया आपका ट्रायंगल। और याद रखना ये सब कुछ लिखना पड़ता है कि कौन कितने सेंटीमीटर का है, कौन कितने डिग्री का है। देखिए मैंने लिखा ना, ये 40 डिग्री का है, ये 5 सेंटीमीटर का है। समझ में आया कि नहीं? तो इस तरीके से आपका सेकेंड वाला सब क्वेश्चन हो चुका है कंप्लीट। आप लोग इसको अच्छे से समझ लो। ओके, ड्रॉ किया ना आप सभी ने, मेरे साथ साथ करना। और सुनो मैं आपको बताती हूँ, मैंने ना ये प्रैक्टिस सेट का नोटबुक के ऊपर भी वीडियो बनाया है, मतलब नोटबुक में भी बनाया है, जिसमें मैंने पूरा अच्छे से, जैसे आप लोग अपनी नोटबुक में ड्रॉ करते हो वैसे मैंने करवाया है। तो आप लोग उस वीडियो को देख लीजिएगा, वो वीडियो ना Sk Class चैनल पे अपलोडेड है। तो अगर आपको इसमें नहीं समझता है, इसमें समझने में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो रही है, या फिर आपको लगता है कि कैसे करना चाहिए, कैसे मेज़र करूँ, क्या करूँ, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर आपको यहीं पे समझ में आ रहा है तब तो इससे अच्छी बात कोई हो ही नहीं सकती, ठीक है। फिर आपको वो वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। तो देखो इसको, चलिए सब लोग यहाँ पर देखिए, ये है आपका क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है। इसमें अगेन आपको ट्रायंगल ही ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग एक रफ फिगर बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो किस एंगल का मेजर दिया गया है, तो एंगल you दिया है 110 डिग्री, यानी एंगल you या तो इधर आना चाहिए या फिर इधर आना चाहिए, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो length of F U, F U कितना है, 5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे समझ लो मैंने एफ ले लिया और यहाँ पे आ जाएगा यू, ठीक है। तो ये क्या होगा, एफ यू एन, यानी ये हो जाएगा एन, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एंगल you जो है वो 110 डिग्री का है एंगल you. फिर लेंथ ऑफ एफ यू यानी यहाँ से यहाँ तक कितना है, 5 सेंटीमीटर। फिर यू एन, यू एन कितना है, 4.6 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये है आपका रफ फिगर। ओके, देखो कुछ भी कंस्ट्रक्शन करने के पहले ना आपको रफ फिगर बनाना चाहिए। रफ फिगर बनाने से आपको आइडिया लगता है कि आपका जो फिगर बनने वाला है वो कैसा बनेगा, ठीक है, समझ में आया ना। इसीलिए रफ फिगर आप जरूर बना लिया करो। अब चलो हम यहाँ पे अपना रियल वाला फिगर बनाते हैं। तो आप लोग ले लीजिए अपना पूरा हथियार अपने साथ में। हमारा हथियार क्या है, तो ये सब कुछ है हमारा हथियार, है ना। हमारे पास कोई बंदूक वगैरह नहीं है, हमारे पास ये है, यही है हमारा असली हथियार। तो चलिए फिर करते हैं, क्या करेंगे हम। देखो सबसे पहले बेस ड्रॉ किया जाता है, तो 4.6 सेंटीमीटर का यहाँ पे एक लाइन खींच दो, 4.6 सेंटीमीटर। तो ये समझ लीजिए कि ये जो लाइन है ना ये 4.6 सेंटीमीटर का ही है। आप लोग इससे मेजर करके कीजिएगा, ठीक है। चलिए फिर ये लीजिए मैंने 4.6 सेंटीमीटर का यहाँ पे लाइन खींच दिया, जिसका नाम है यू एन, ठीक है, यहाँ से यहाँ यू एन, ठीक है। फिर ये जो एंगल यू है ये कितने डिग्री का है, 110 डिग्री का है। तो ले लो फिर से, ये ले लो चंदा मामा, और फिर आप क्या करोगे, यहाँ पे रखोगे, इसका ये जो बीच वाला पॉइंट है ना यहाँ पे रखना, यहाँ पर फिर काउंट करना, 110 है ना, तो यहाँ से काउंट करो 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100, और फिर यहाँ पे 110, ठीक है, यहाँ पे एक पॉइंट लगा देना। उसके बाद इसे फिर एक लाइन के मतलब ये पट्टी ले लेना, पट्टी मतलब स्केल ले लेना, और फिर इसको इस प्रकार से ज्वाइन करना, ठीक है, थोड़ा दूरी तक लेकर के जाना। ये लीजिए हम इसको दूरी तक लेकर के आ गए, है ना। फिर ये कितने सेंटीमीटर का है, तो 5 सेंटीमीटर का है। तो क्या करना है आपको, अब इसमें ना, इसमें आप फाइव, फाइव सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लो, ले लिया, इससे नापना है, इससे नाप करके लेना, 5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लीजिए, लिया, और फिर यहाँ पे रखना, उसके बाद से इधर आप एक आर्क लगा देना, ठीक है। तो लगाओ जल्दी से, यहाँ पे देखो मेरा आर्क तो इधर आ रहा है, आपका किधर आ रहा है, आपका भी इधर ही किधर आ रहा होगा, है ना। तो ये जो है ना, ये जो पॉइंट हमको मिला ये क्या है, एफ है, ठीक है, पॉइंट एफ है। अब मैं क्या करूँगी, इसको और इसको ज्वाइन कर दूंगी इस तरीके से। ये देखिए मैंने इन दोनों को ज्वाइन कर दिया, राइट। इसको आप स्केल की मदद से ज्वाइन करना, ऐसा नहीं कि मैं फ्री हैंड कर रही हूँ आप भी फ्री हैंड करोगे, बिल्कुल भी नहीं, आपको स्केल की मदद से करना है, ठीक है। ओके, तो इस तरीके से आपका ट्रायंगल बन करके तैयार हो गया, आप लोग देख सकते हो। ये है आपका 110 डिग्री का और ये है 5 सेंटीमीटर का, यहाँ पे लिख देते हैं 5 सेंटीमीटर, ये है 4.6 सेंटीमीटर। बन गया आपका ट्रायंगल। देखा आपने कितना आसान था, है ना। तो आपकी नोटबुक में बनाया कि नहीं, देखो मैं देख नहीं रही, इसके लिए ऐसा मत करना कि बस आप वीडियो ही देखते जाओ और कंस्ट्रक्शन ना करो। प्लीज़ आप लोग कंस्ट्रक्शन कीजिए, क्योंकि जब तक आप खुद से नहीं करोगे तब तक आपको नहीं आएगा, ठीक है, इसीलिए प्लीज़ खुद से करो। ओके, चलो अभी लास्ट वाला देख लेते हैं। लास्ट वाला आप खुद से भी ट्राई कर सकते हो। चलो यहाँ पे भी आपको एक ट्रायंगल ही बनाना है। तो ये ट्रायंगल में क्या क्या है बताती हूँ। हाँ, ये ट्रायंगल ऐसा ही रहेगा। देखो इसमें एंगल are दिया है 90 डिग्री, ठीक है, तो आर इधर या फिर इधर आना चाहिए। आर एस, आर एस का लेंथ कितना है 5.5 सेंटीमीटर, तो समझ लीजिए मैंने यहाँ पे आर एस ले लिया, आर एस तो पी कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, तो पी आर एस। ओके, तो देखो यहाँ पे आर एस कितना है 5.5 सेंटीमीटर, इसका लेंथ दिया है 5.5 सेंटीमीटर। फिर length of R P, R P कितना है 4.2 सेंटीमीटर। फिर यहाँ पे ये जो एंगल है, एंगल are, वो है 90 डिग्री का, ठीक है, समझ में आया कि नहीं। तो यहाँ पर ये हमने रफ फिगर ड्रॉ किया है। अब चलिए हम लोग अपना रियल वाला फिगर ड्रॉ करते हैं। तो सबसे पहला क्या बनाने का, बेस। तो बेस आप बनाने के लिए क्या करोगे, देखो 5.5 सेंटीमीटर का यहाँ पे एक लाइन खींचोगे इस तरीके से, ऐसे स्केल रखो, उसमें देखो 5.5 कहाँ पे आ रहा है, उतने सेंटीमीटर का आपको एक लाइन खींच लेना है। तो ये देखिए जी हमने लाइन खींच दिया, आप भी खींच दीजिए। ये है 5.5 सेंटीमीटर का। चलो मेरे साथ साथ करो, नाम क्या है, आर एस, ठीक है।
करिए मेरे साथ साथ, करना है। उसके बाद फिर ये कितने डिग्री का होना चाहिए, एंगल आर 90 डिग्री का, तो ये ले लो, फिर यहाँ पे रखना, यहाँ पर, और फिर 90 जहाँ पे भी आएगा वहाँ पे आप लोग पॉइंट लगा दीजिएगा। तो इस बार तो एकदम सीधा सीधा आएगा, 10 20 30 40 50 60 70 80 90, हाँ 90, यहाँ पे पॉइंट लगा दिया। फिर यहाँ से आप सीधी सी लाइन खींच दो। चलो फिर स्केल की मदद से खींचना, ओके, है ना, हथियार मिला है तो उसका इस्तेमाल करने का, ठीक है। थोड़ा और ऊपर जाते हैं, हम्म, ये हो गया। और ये देखो पी आर कितने डिग्री का है, मतलब कितने सेंटीमीटर का है, 4.2 सेंटीमीटर का है। तो क्या करना है आपको, अभी इसमें आप लोग डिस्टेंस ले लो 4.2 सेंटीमीटर। आपको मेजर करने आता है ना, मैंने आपको पिछले वाले वीडियो में समझाया था पूरा यहाँ पे बोर्ड पे करके, ठीक है। 4 तक जाने का, फिर जाके 2 पॉइंट और आगे, तो 4.2 सेंटीमीटर का इधर ले लो डिस्टेंस, फिर यहाँ पे रखना, एक आर्क इधर लगा देना। तो मेरा आर्क आया यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर मेरा आर्क आया। आप लोग लगा लीजिए, मेरा तो यहाँ पर आया, आपका कहाँ पे आया, यहीं पे आया रहेगा, है ना। और फिर यहाँ से इसको ज्वाइन कर दो, ठीक है, तो आपका ट्रायंगल बन करके तैयार हो गया। यहाँ पे लिख दो ये है 4.2 सेंटीमीटर और ये कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है। तो देखो 90 डिग्री का सिंबल ना कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है, ऐसे होता है। आपको ऐसे लिख करके दिखाने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपने ऐसे बना दिया मतलब ये 90 ही है, ठीक है। जब भी 90 डिग्री का एंगल होता है ना तो हम लोग इस तरीके से बनाते हैं, ओके, समझ में आया आपको। तो ये लीजिए यहाँ पर आपका फोर्थ क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये जो practice set 3 है समझ में आया ही रहेगा। बहुत सिंपल है, बहुत बहुत आसान है, बस आप लोग खुद से थोड़ा कंस्ट्रक्शन करने की कोशिश कीजिए, आपको समझ आएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अभी जो आपका अगला प्रैक्टिस सेट है ना उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर चलते हैं और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।